बैजलपुर।
संजोग तो कोई जानता नहीं है।
बैजलपुर।
बैजलपुर है।
कल तो यहाँ पे खेत था, पूरा खाली था, फिर शाम को आए तो पूरा भर गया था।
हम्म हम्म। आखिर में लोगों के मन में इतना दहशत क्यों पैदा हुआ है?
बाढ़ बढ़ जाता है तो पानी टूट जाएगा बांध।
टूट जाएगा बाँध।
तो हे गाइस, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से हमारे ब्लॉग वीडियो में। तो आप सभी को मैं लेके आ गया हूँ, कहाँ पता है, जो घाट है कल्याणपुर, वह पूरा वहाँ का जो जल स्तर है काफी ज्यादा बढ़ गया है, यानी कि हाई अलर्ट पर ऐसा लग रहा है। और वहाँ के जो लोग हैं सभी के दिल में दहशत पैदा हो गया। आप सभी को पता है, तो मैं वही अभी बता दूं यह जगह कहाँ है, तो मुजफ्फरपुर जिला के पारू प्रखंड के अंतर्गत, यानी कि जाफरपुर से पाँच से छः किलोमीटर पड़ता है अंदर जो कल्याणपुर गांव है, वही गांव में हम आ गए हैं। कहाँ? कल्याणपुर घाट पे। और हमारे साथ हमारे मित्र लोग भी यहाँ पे आए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं हम हैं, और हमारे साथ हमारे भोलू भैया है, सुधीर भाई हैं, और वही अभी हम लोग यहाँ पे आए हैं। तो एक बार भी आप लोग हाय करेंगे यहाँ पे।
हाय गाइस।
हाय। तो यहाँ पे हम आए हैं और वही देखने के लिए यहाँ पे आए हैं, क्योंकि जो पानी है काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया, ठीक है। तो वही आज मैं आप सभी को यहाँ पे व्यूज़ कराने आया हूँ कि या सच है कि झूठ है, क्या कि कुछ लोगों के माध्यम से मुझे पता चला है। तो वही पता जब चला है तो मैं आया था यहाँ पे देखने। तो फाइनली मैं आप सभी को बता दूं कि मैं घाट पे यहाँ पे आ गया, ठीक है। बाढ़ एक प्राकृतिक आपदा आप सभी को पता है, ये तो किसी का हाथ नहीं हो सकता कि पानी बढ़ा दिए ये वो वगैरह बहुत सारे होते हैं बात, लेकिन नेचुरली है, प्राकृतिक आपदा है, कब आ जाए कोई नहीं जानता है क्या। तो फाइनली मैं यहाँ पे आ गया और वही मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे पानी है, यहाँ का बढ़ाव काफ़ी ज़्यादा हो गया है, बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। और तो इसी के बारे में एक दो भाई हैं यहाँ पे, तो उनसे थोड़ा सा पूछेंगे, क्योंकि मैं तो यहाँ पे रहता नहीं हूँ। और वही आप सभी को व्यूज दिखा रहा हूँ कि जहाँ तक आपका नज़र जा रहा है पूरा पानी से पूरा लदबद हो गया, यानी कि पूरा पानी का जल स्तर जो है काफी ज्यादा बढ़ गया, देख सकते हैं। और यहाँ पे बहुत सारा बोरा रखा हुआ है, तो मैं आपको वही दिखा रहा हूँ। तो देख सकते हैं एक बार सामने का व्यूज मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसा है। तो देख सकते हैं मैं अभी आपको कल्याणपुर घाट का व्यूज करा रहा हूँ, और यहाँ पूरा हाई अलर्ट पे किया गया है, ठीक है, हाई अलर्ट कर दिया गया है, देख सकते हैं यहाँ पे। और आपको मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पे सामने जो देख रहे हैं बांध पे पूरा बोरा उड़ा रख दिया गया है, है ना, बोरा रखा हुआ है, शायद ये मिट्टी का है, मिट्टी भर भर के रखा हुआ है कि देखिए संजोग तो कोई जानता नहीं है। और देख सकते हैं जल स्तर इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि आपको मैं क्या बताऊँ, बहुत ज़्यादा रखा हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं जल स्तर कितना बढ़ा हुआ है, वह मैं आपको दिखाने वाला हूँ। और अभी मैं बांध पे ही चल रहा हूँ, ठीक है, यह बांध है और हर जगह पे पूरा काफी लंबा चौड़ा रखा हुआ है। और यहाँ पे देखिए पानी का जो बहाव है काफी तेज गति से बह रहा है पानी, ठीक है। तो चलिए आपको मैं वही जो लड़का लोग है यहाँ पे, दो लोग है भाई लोग, ठीक है। और ये देख रहे हैं कि सामने स्कूल है, मंदिर है, यानी कि ऐसा जो बोरा है हर जगह मैं बांध से पूरा देखते आया हूँ, पूरा हर जगह पे ऐसी ही बोरा भर भर के थक्की लगाया गया है, यानी कि छल्ली लगाया गया है, बहुत ज़्यादा रखा हुआ है। तो चलिए और भाई लोग से पूछते हैं कि कल पानी कितना था और आज कितना बढ़ा है। तो देख सकते हैं पूरा डूब गया है यार, देख रहे हैं पूरा गंगा का पानी बढ़ते जा रहा है, रातों रात बढ़ते जा रहा है, यानी कि एक एक मिनट, एक एक मिनट का जो पल होता है वो इतना तेज गति से बढ़ रहा है कि लोगों के दिल में दहशत पैदा हो गया है कि आगे क्या होगा मेरे साथ। तो भगवान से मैं प्रार्थना करता हूँ कि ऐसा कुछ नहीं हो, सभी लोग सुरक्षित रहेंगे। तो चलिए कुछ भाई लोग हैं यहाँ पे, उनसे बातचीत करते हैं हम। तो चलिए यहाँ पे कुछ भाई लोग हैं यहाँ पे, तो उनसे थोड़ा सा बातचीत करेंगे हम। तो भाई आपका नाम क्या हुआ?
ब्रजेश।
आपका घर कहाँ है?
बैजलपुर।
बैजलपुर। बैजलपुर से आप आए हैं।
हाँ।
तो नदी के बारे में कुछ कहना चाहते? कल पानी कहाँ था, देखे थे क्या कल?
हाँ देखे है।
डे, डेली आते हैं क्या आप?
हाँ।
कल कहाँ था?
उ काले उ सब कहाँ खुला था, उ सब नहीं भरा था।
थोड़ा लाउडली बोलेंगे, जोर से। कल यहाँ पानी कहाँ तक था कल?
वो जन वही जन था कतरावट है ना।
वो जो लंबा जो दिख रहा है वहाँ पे, वो कदी का पेड़, खजूर का पेड़ है।
हाँ। हाँ।
तो सामने देख रहे हैं खजूर का पेड़ है, वहाँ पानी वहाँ तक था कि उस उधर उधर था?
सूखा हुआ था, उधर सूखा हुआ था।
उधर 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 हाँ।
पूरा सूखा हुआ था, वहां तक पूरा सूखा हुआ था।
हाँ।
हाँ पूरे।
ये क्या रात भर में इतना आया है?
हाँ।
तो देख सकते हैं भाई ने मुझे बोला कि उस सामने जो खजूर का पेड़ आप सभी को दिख रहा है वहां तक पूरा सूखा हुआ था, यानी कि जो रात भर में जो बढ़ा है पानी, बाढ़ का पानी इतना तेज गति से बढ़ रहा है कि लोगों के दिल में दहशत पूरा पैदा हो गया है। देख सकते हैं कितना ज्यादा बढ़ गया और पानी का जो बहाव है काफी तेज गति से बह रहा है, कटाव इतना तेज गति से कट रहा है कि क्या होगा नहीं होगा मुझे नहीं पता। तो एक भाई यहाँ पे भी है, तो भाई आपका नाम क्या हुआ?
आदर्श कुमार, बैजलपुर
कहाँ आपका घर कहाँ है? बैजलपुर है। आप भी आते हैं क्या डेली देखने?
जी।
तो कल बा, बाढ़ के बारे में कुछ बता सकते हैं कि पानी कितना तेज गति से बढ़ रहा है?
हम्म, कल तो यहाँ पे खेत था, पूरा खाली था।
हम्म हम्म
फिर शाम को आए तो पूरा भर गया था।
शाम में भर गया था पूरा।
हाँ, आ उधर से नहीं बढ़ रहा था, आज उधर से भी बढ़ रहा है।
वो जो सामने जो काफी तेज गति से बहाव हो रहा है वही क्या वहां पे देख रहे हैं काफी तेज गति, पानी का जो बहाव है काफी तेज गति है।
हम्म,
शायद कितना गड्ढा होगा अभी इसमें,
अभी गड्ढा ज्यादा नहीं है, खेत था ये,
नहीं ज्यादा नहीं, खेत था ये,
पूरा खेत
डाढ़ भर होगा।
ये धान का खेत था।
धान का खेत है ये, डांट पर होगा पानी ना।
हाँ।
हम्म हम्म।
तो लगता है कि सं, क्या संजोग लगता है कि पानी पार कर जाएगा क्या बांध का?
और डाढ़ भर बढ़ जाता है तो पानी टूट जाएगा बांध।
टूट जाएगा बांध।
बांध टूट जाएगा।
हम्म।
हाँ।
यानी कि बांध मेन बांध नहीं है कि मेन बांध आगे है?
वो है हम्म हाँ।
मेन बांध आगे है ना, ये दूसर का बांध है। तो हम लोग अभी नदी के दूसर का बांध पे हैं, ठीक है।
दूसरे का बांध का।
और भाई साहब का कहना है, एक भाई का कहना है कि अगर डांड भर अगर पानी बढ़ जाएगा तो ये बांध टूट जाएगा, संभावना है। लेकिन सही में मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि ऐसा नहीं होगा कि बहुत सारे लोग जो हैं जो बेघर हो जाएंगे। आप सभी को पता है कि बांध टूटने से कितना क्षति होता है। बहुत ऐसे माल जाल घर, बहुत ऐसे इंसान, यानी कि सभी इंसान को बहुत ज्यादा परेशानी बढ़ जाएगा। तो देख सकते हैं, एक बार मैं फिर से दिखा रहा हूँ यहाँ पे। तो देखिए मैं सामने का व्यूज आप सभी को मैं दिखा रहा हूँ कि कैसा है। आखिर में लोगों के मन में इतना दहशत क्यों पैदा हुआ है? काहे कि रातों रात बाढ़, सामने जो खजूर का पेड़ दिख रहा है वहां तक पूरा खेत, यानी कि खेत था ही, सूखा हुआ खेत, और रात भर में इतना तेज गति से पानी भरा है कि लोगों को पूरा हैरान कर दिया है। रात का नींद और दिन का चैन खराब कर दिया है, ठीक है। देख रहे हैं आप लोग, काफी तेज गति से बाढ़ का पानी बढ़ते जा रहा है।
नदी वहाँ था एकदम, मतलब नदी उधर था, ये खेत था इधर
हाँ, ये नदी, ये नदी है कि क्या है?
खेत है खेत, नदी उधर।
खेत है।
नदी यहाँ से कितना दूर होगा?
एक किलो डेढ़ किलोमीटर।
हाँ, एक डेढ़ किलोमीटर।
डेढ़ किलोमीटर अंदर है।
हाँ।
यानी कि हम लोग अभी जो बांध से बांध से डेढ़ किलोमीटर अंदर नदी है ना, ऐसा पूरा खेते था।
हम्म हम्म हम्म।
हाँ।
तो बताइए बांध पर पानी लबालब हो गया है।
उधर तरबूजा के खेती होता। तरबूजा के खेत था, तरबूजा के खेत।
क्या था? तरबूजा का खेती होता है।
हाँ।
तो देख सकते हैं पानी का बहाव जो है काफी लबालब हो गया है, काफी लबालब, बांध को छू दिया है, ठीक है। काफी तेज गति से पानी बह रहा है। आप सभी लोग देख रहे हैं कल्याणपुर का घाट है, यानी कि हम लोग उस्ती सिंघाही गए थे ना, उस्ती सिंघाही, यानी कि पूरा जो बांध पर पानी चढ़ गया, यानी कि बहुत सारे घर तो डूब गए हैं, लेकिन जो बांध पे हम लोग खड़े हैं, बांध पे पूरा पानी का पूरा जरी ठेक गया है बांध का। देख सकते हैं आप लोग, मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे, है ना, देख रहे हैं
अरे नहीं छोड़ो पैखाना है।
कति है, समझे, यानी कि बांध पे पूरा पानी चढ़ गया है, ठीक है। और हो सकता है भाई का कहना है कि अगर डांड भर पानी अगर बढ़ जाता है तो कल्याणपुर का बांध टूट जाएगा।
टूट जाएगा।
तो अगर कल्याणपुर का बांध टूटेगा तो पूरा दहा जाएगा ही, कहाँ कहाँ चपेट में ले लेगा ही, कौन कौन गांव चपेट में ले लेगा दोस्त?
पूछिए ना बच्चा से।
कल्याणपुर ले लेगा बस।
पूरा कल्याणपुर।
हाँ, उधर का पूरा ये सब पानी भर जाएगा।
हम्म,
तो उसके बाद अगर ये बांध टूट जाएगा तो पूरा पूरा दह जाएगा।
दह जाएगा पूरा, पूरा दह जाएगा, स्वाहा हो जाएगा,
यानी कि कल्याणपुर का अगर बांध टूट जाता है तो पूरा कल्याणपुर उस्ती सिंघाही
स्वाहा। जाफरपुर सब स्वाहा हो जाएगा।
हम्म।
पूरा टूट जाएगा।
हाँ, ये अगर टूट।
बांध के इस साइड जितना घर है सब दह जाएगा।
तो देख सकते हैं मैं अभी यहाँ पे हूँ, नदी के दूसरे बांध पे मैं था और मैं उस बांध के बाहर का व्यूज आप सभी को दिखा रहा हूँ, ठीक है। देख सकते हैं, भगवान ना करे कि ऐसा नौबत आए, ठीक है, लेकिन मैं आप सभी को दिखाना चाहता हूँ कि हर जगह पे हाई अलर्ट कर दिया गया है। और कुछ चौकीदार लोग जो होते हैं, गांव के जो चौकीदार होते हैं, उन लोगों को यहाँ पे अलर्ट कर दिया गया है, ड्यूटी दिया गया है यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए मैं आगे चलूंगा और आप सभी को वहाँ पे भी जाके व्यूज दिखाऊंगा, ठीक है। और मैं सरकार से विनती करता हूँ, आग्रह करता हूँ कि अगर ऐसा अगर सिचुएशन अगर होता है तो उनके लिए कुछ सोचा जाए, ठीक है। क्या कि इस परिस्थिति में उनको देखने वाला कोई नहीं रहेगा, तो ऐसा होना तो थोड़ा बहुत कुछ खाने के लिए व्यवस्था कर देंगे, पीने का पानी व्यवस्था कर देंगे, तो ऐसा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे। हाँ, मंदिर का व्यूज मैं दिखा रहा हूँ, एक मंदिर है और यहाँ तो देख सकते हैं मैं आ गया हूँ कहाँ पे। यह एक सरकारी स्कूल है और यहाँ पे एक मंदिर है। यह मंदिर खाकी बाबा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो वहीं पे मैं आया हूँ। कहा गया है कि अब खाकी बाबा के हाथ में है कि यह यहाँ का जो स्थिति है इसको कैसे रखेंगे नहीं रखेंगे, अब उन्हीं के हाथ में है, क्योंकि हम लोग तो कुछ कर नहीं सकते हैं, क्योंकि प्राकृतिक आपदा को कोई रोक नहीं सकता है। अगर ईश्वर चाहेंगे वही होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैं यहाँ का व्यूज दिखा रहा हूँ और अभी मैं जा रहा हूँ मेन बांध पे, ठीक है। नदी के दूसरे बांध का व्यूज मैंने आप सभी को कराया, क्योंकि वहां पे पूरा हाई अलर्ट कर दिया गया है। लोग पूरे तैनात हो गए हैं कि रात का नींद और दिन का चैन उन लोगों का खराब हो गया है। वही व्यूज मैं आप सभी को दिखा रहा था, क्योंकि मुझे कल भी पता चला है कि कल्याणपुर का बांध पूरा लबालब हो गया है, ठीक है। तो मुझे विश्वास नहीं हुआ कि बहुत सारे लोग ऐसे ही बोलते रहते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे जब आया तो मेरा देख के हालत पूरा खराब हो गई कि ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि प्राकृतिक आपदा किसी को नहीं छोड़ता है, हर तरह से ले डूबता है, आप सभी को पता होगा। तो यहाँ से मैं गाड़ी लगाया था और यहाँ से मैं पैदल ही चल के वहाँ तक गया था, और जहाँ नदी का जो दूसरा बांध है वहाँ से एक से डेढ़ किलोमीटर अंदर नदी है, और वह सब पूरा बाहर में सब खेत था, जो खेत था पूरा लबालब हो गया है। वही भाई का कहना था कि पूरा पानी से लबालब हो गया, लेकिन पता नहीं हाई अलर्ट कर दिया गया। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैं आ गया मेन बांध पे, ठीक है। और यहाँ से मैं अब जाऊंगा, आप सभी को व्यूज तो कराया, तो कैसा लगा और इसके बारे में क्या होना चाहिए नहीं होना चाहिए, तो आप लोग लाइक करें, कमेंट कमेंट करके मुझे बताएंगे। और सरकार से निवेदन है कि अगर वीडियोज अगर आप लोग देख रहे हैं तो प्लीज़ यहाँ के जो जनता है उनके प्रति कुछ आप लोग सोचेंगे, ठीक है। क्योंकि अगर ऐसा सिचुएशन होता है तो खाने पीने पर सब पर आफत हो जाता है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि जैसा हो अब आपके हाथ में है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, और आगे जैसा होगा आप सभी का भाई आपको अपडेट देते रहता है। तो प्लीज हमारे चैनल पे ना होंगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियोस को लाइक कर देंगे और प्यारा सा कमेंट करके वीडियो को शेयर जरूर कर देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Love you so much.